श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दोस्तों, अगर आप लोग भी शिवलिंग के ऊपर इस सावन के महीने में प्रतिदिन जल समर्पित करने जाते हो तो आप लोग एक काम ज़रूर नहीं करते हो, वो काम आपको आज से ही करना शुरू कर देना है। दोस्तों, आप लोग शिव जी की पूजा करने जाते हो, शिव जी पर दो लोटा जल समर्पित करने जाते हो, शिव जी पर बेलपत्र समर्पित करते हो, फूल समर्पित करते हो, शिव जी की अच्छी तरीके से पूजन करते हो, पर आप करते क्या हो कि शिव जी के दर्शन करें और दर्शन करके उठकर शिव जी के मंदिर बाहर आकर कुछ नहीं, अपनी चप्पल वगैरह पहनी नहीं तो नंगे पैर आए हो तो सीधे के सीधे अपने घर पर चले जाते हैं और अपने घर पर आकर रुक जाते हैं। तो अब यहाँ पर आपको दो चीज़ें बहुत ही विशेष रूप से याद रखनी है जब आप लोग शिव जी के मंदिर जाते हैं। पहली बात तो जो आप लोग शिवलिंग के ऊपर जल समर्पित कर रहे हैं, दो लोटा जल समर्पित कर रहे हैं, वो आपको अपने ही दोनों हाथों से करना है। उसके बाद जो आप जल समर्पित कर रहे हैं, जब आपका जल समर्पित हो जाए और जब आप लोग मंदिर से जा रहे हों तो उस समय आपको भगवान शिव के मंदिर से भगवान शिव जी की शिवलिंग पर जड़ा चढ़ा हुआ थोड़ा सा जल जलाधारी से झेल कर अपने घर की ओर लाना है, ठीक है, अपने घर में लाना है। थोड़ा सा जल जो कि जलाधारी से गिर रहा हो उसको अपने थोड़ा सा लोटे में झेल लेना है और अपने घर ले आना है। उस जल को जो है अपने घर में छिड़कना है, इससे आपके घर में सुख शांति रहेगी, धन समृद्धि की कभी कमी नहीं होगी। उसके बाद दोस्तों, आप जब मंदिर से निकलें, आपने जो है एक लोटा जल चढ़ा दिए, दो लोटा जल चढ़ा दिए, शिव जी की पूजन कर ली। पूजन करने के बाद जो है जो जलाधारी से जल गिरता है उसको भी अपने कलश में थोड़ा सा बचा कर जो है निकल मतलब बचा लिया आपने। उसके बाद आपको करना क्या है कि आप जब मंदिर से बाहर निकलो या मंदिर के प्रांगण के अंदर निकलो तो आपको एक बार भगवान शिव जी को जो है वापस पीछे मुड़कर देखना है, ठीक है। आपकी पूजन हो गई, आपने बेलपत्र सब कुछ चढ़ा दिया है, दो लोटा जल चढ़ा दिया है, पर जब आप लोग मंदिर से जाओ, थोड़ा प्रांगण से बाहर निकलो तो एक बार चप्पल मत पहन ना पहने हो उस समय जब आप लोग ये काम कर रहे हो तो चप्पल ना पहने हो, बस एक बार शिव जी को मुड़कर देख लो और वहीं पर खड़े होकर एक बार और भगवान से हाथ जोड़कर विनती कर लो, अपनी मनोकामना आप उस समय बोल दो। बस इतना सा काम करके देखो, निश्चित ही आपके जीवन में बहुत सारे बदलाव आएंगे, भगवान शिव आपकी मनोकामना पूरी करेंगे। आपको कोई भी समस्या आती है तो comment करके पूछ सकते हैं और ज़्यादा जानकारी के लिए आप लोग हमारी वेबसाइट भोलेनाथ भक्ति डॉट कॉम का भी सहारा ले सकते हैं। ओम नमः शिवाय, jaybholebaba, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।